Hello everyone, AP Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज फिर आपके लिए लेकर आई हूँ सुपर हेल्दी सी एक रेसिपी जो होने वाली है बहुत ही टेस्टी, और ना ही आपने इस रेसिपी को अभी तक यूट्यूब पे कहीं देखा होगा इस तरीके से वे बनाए हुए। मैंने बहुत ही हेल्दी तरीके से इसको बनाया है और सारे जो सामान यूज़ करे हैं सभी चीज़ें आपके घर पे इजीली अवेलेबल होगी और इसको बनाना बहुत ही आसान होगा। तो चलिए अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। और देखिए इसके लिए मैंने बनाई है इडली। ये देखिए इडली आपके पास यदि बची हुई इडली हो तो आप उसका यूज़ भी कर सकते हैं, पर मैंने इसको स्पेशली बनाया है और इसके बैटर की जो वीडियो है मैंने पहले ही अपलोड कर दी है अपने यूट्यूब चैनल पे, तो जाके देख लीजिएगा। और अब देखिए इडली की प्रिपरेशन होने के बाद हमने करे हैं आलू बॉयल और थोड़े काटी है हरी मिर्ची और हरा धनिया बस और प्याज। अब देखिए इसको हमको अच्छी तरीके से छोका लगाना है। आप जिस तरीके से चाहें उसके उस तरीके से आप आलू को छोक सकते हैं, लेकिन मैंने बहुत सिंपल तरीके से इसको बना के रेडी किया है। देखिए मैंने इसमें डाला है थोड़ा जीरा, थोड़ी डाली है राई और थोड़ा डाला है कड़ी पत्ता। Then उसके बाद डाली है हरी मिर्ची। जो अभी हरी मिर्ची बहुत ही टेस्टी आ रही है और ये सुपर हेल्दी सी रेसिपी होने वाली है। और ना ही इसके अंदर कोई ब्रेड का यूज़ होने वाला है, ना ही कोई ब्रेड क्रम्स का यूज़ होने वाला है। ये बहुत ही हेल्दी बन के रेडी होगी। एक बार इसको बनाएंगे आप बार बार इसको बनाएंगे, burger वगैरह सब भूल जाएंगे। ये burger से भी टेस्टी लगने वाली है। आपके घर कभी भी गेस्ट आएँ आप इसको बनाइए, खाइए, बहुत टेस्टी बनेगा। और देखिए इस तरीके से प्याज जब अच्छी तरीके से भून जाएगा तब हम इसके अंदर आलू डालेंगे। मैं ऐसी हेल्दी हेल्दी सी रेसिपीज़ आपके लिए लेकर आती रहती हूँ, तो यदि आपने मेरी और रेसिपीज़ नहीं देखी हो तो जाके देखिए। बहुत हेल्दी रेसिपीज़ मैंने डाल के रखी हैं और वो बहुत ही यमी बन के रेडी होती है। जो रेसिपी घर पे बहुत इजी तरीके से बन के रेडी हो जाती है उसी को मैं आपके लिए लेकर आती हूँ। और देखिए इस तरीके से आलू को मैश करना है, थोड़ा सा मैसी सा होगा हाथ, लेकिन इसी तरीके से आलू को मैश करिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आलू बॉईल करने का भी तरीका होता है, ज़्यादा आलू बॉईल हो जाएगा तब भी टेस्ट आलू का नहीं आएगा, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। आलू बिल्कुल कम बॉईल होना चाहिए, मतलब बिल्कुल ना तो बिल्कुल ज़्यादा बॉईल करना है, ना ही बिल्कुल पानी के अंदर गलाना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और अब देखिए इसको करने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स करना है।
ये बैटर जब पूरी तरीके से मिक्स हो जाएगा तो ये सैंडविच से भी अच्छा बन के रेडी होगा। बस इसके अंदर एक ही चीज़ है कि हमको इसको फ्राई करना पड़ता है तेल के अंदर, बाकी ये पूरा हेल्दी होने वाला है। कभी भी आप इसको बनाइए, ये बहुत टेस्टी बन के रेडी होगा। मैंने इसके अंदर ताज़ी इडली का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसके अंदर यदि आपके पास इडली बच जाती है तब आप इसको बनाइए, ये बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होगा। और खाने में इतना टेस्टी था, इतना टेस्टी था। आप बस एक बार बनाइए, कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको कैसा लगा है। आप बनाकर कमेंट कीजिएगा, पर मुझे स्पेशली ये बहुत ही पसंद है। तो देखिए इस तरीके से हमको बनाकर रेडी करना है। मैंने ज़्यादा आलू बनाए थे क्योंकि मैंने इसके साथ बनाए थे आलू के पराठे। मैं आलू के पराठे के लिए भी इसी तरीके से आलू का बैटर तैयार करती हूँ और फिर आलू के पराठे बनाती हूँ। तो आप बताइएगा कि आप किस तरीके से बनाते हैं। देखिए इसी तरीके से मैंने करके इसके अंदर आलू के पराठे भी बना के रेडी किए थे और आलू की स्टफिंग भी बनाई थी, तो इसलिए मैंने ज़्यादा बनाया है। आपको जितने बनाने हो आप उस हिसाब से आलू का बैटर तैयार कीजिए। देखिए मसालों का कोई हिसाब आपको नहीं बता सकता है कि मैं आपको बोल दूँ कि इतना नमक डालिए, इतनी हल्दी डालिए। ये आप खाना बनाते हैं, आप खुद इसको मेज़र करके आपके पास कितना आप आलू बना रहे हैं उस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके डाल दीजिए। नमक आपको टेस्ट के अनुसार डालना है और इस आलू के अंदर कोई भी बहुत सारे सामान की ज़रूरत नहीं है कि आप बहुत सारी चीज़ें डालें, नहीं, इसको सुपर हेल्दी और टेस्टी सा ही बनने दीजिएगा और ना ही इसके अंदर बहुत सारे इंग्रेडिएंट डालने की ज़रूरत है। देखिए अब हमको इसको इडली को बीच में करना है कट। अब देखिए मैंने जो नाइफ़ यूज़ किया था वो ज़्यादा तीखा नहीं था, तो कटने में थोड़ा सा दिक्कत कर रहा था, तो फिर मैंने नाइफ़ चेंज किया। देखिए क्योंकि ये ताज़ी इडली है तो ताज़ी इडली को काटने में थोड़ा सा जतन करना पड़ता है, लेकिन हाँ यही यदि लेफ़्ट ओवर इडली होगी तो ये इजीली कट जाएगी। अब देखिए इसके अंदर डाली है मैंने हरी चटनी। ये हरी चटनी बहुत ही लाजवाब सा टेस्ट दे रही थी और इस हरी चटनी की रेसिपी भी मैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, तो जाके देखिएगा। बिल्कुल सिलबट्टे पे बनाइएगा, ये बहुत टेस्टी सी बन के रेडी होती है। आज तो मैंने इसको मिक्सर के अंदर पीस लिया था क्योंकि मुझे थोड़ा सा जल्दी था, लेकिन मैंने इस अधिकतर जो धनिए की चटनी होती है आप सिलबट्टे के अंदर पीसेंगे तो बहुत टेस्टी सी बन के रेडी होगी। आप एक से दो दिन तक इसको अच्छे से स्टोर करके रख सकते हैं। अब देखिए अच्छे से आलू की स्टफिंग करनी है हमको इस तरीके से बीच में।
ये देखिए, इस तरीके से बीच में स्टफिंग करने के बाद हमें इसको कर देना है बंद। अब देखिए ये अभी बहुत टेस्टी लग रहा है। आप चाहें तो इसको इस तरीके से भी खा सकते हैं, लेकिन नहीं। अब हम इसके अंदर एक और ट्विस्ट लेकर आने वाले हैं। और अब देखिए ये है इडली का बैटर, जिससे मैंने बना के तैयार करी थी इडलियाँ। देखिए उसी बैटर के अंदर मैंने इसको अच्छे से डीप कर लिया है। देखिए किस तरीके से दिख रहा है। और अब देखिए ये जो है, ये आप सोच रहे होंगे कि मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ब्रेड क्रम्स। नहीं, पर ये ब्रेड क्रम्ब नहीं है, ये भी बची हुई रोटी मैं सुखा देती हूँ और सुखाने के बाद मैंने इसको अच्छी तरीके से पीसा है और उसके बाद इसकी कोटिंग की है। देखिए मैं रोटियों को फेंकती नहीं हूँ, रोटियों को सुखाने के बाद मैं स्टोर करके रख लेती हूँ और इस तरीके से मैं इसका यूज़ करती हूँ, जो बहुत ही क्रंचीनेस आ जाती है किसी भी चीज़ के अंदर। आपको जब भी ब्रेड क्रम्ब का यूज़ करना है तो आप इस तरीके से लेफ्ट ओवर रोटी का भी यूज़ कर सकते हैं। ये वीडियो, इस तरीके का वीडियो आपने कहीं नहीं देखा होगा कि लेफ़्ट ओवर रोटी से ब्रेड क्रम्स बनाए होंगे किसी ने। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, एक बार ज़रूर बनाइएगा। ब्रेड क्रम्स यदि आपके घर पे ब्रेड नहीं है, आप ज़्यादा दिन तक ब्रेड को स्टोर करके नहीं रख सकते हैं, तो जब भी आपकी रोटी बच जाए आप उसको सुखा लीजिए और सुखा के रख लीजिए। जब भी आपको ब्रेड क्रम्ब बनाने हैं तो आप अच्छी तरीके से इसको पीसिए और इस तरीके से इसके अंदर कोट कर दीजिए और इतना क्रंची सा टेस्ट आके तैयार होगा कि आप बात नहीं मानेंगे, ब्रेड क्रम्ब भूल ही जाएंगे। ब्रेड क्रम्ब को हमेशा स्टोर करके रखना पड़ता है फ्रिज के अंदर। और ये देखिए इस तरीके से हमको अच्छी तरीके से इसको फ्राई करना है। अब आप देखिएगा जब भी आपको तेल के अंदर इसको डालेंगे, पहले नीचे पूरी तरीके से सुनहरा हो जाए उसके बाद ही इसको टर्न करना है हमको, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये इतना टेस्टी बन के रेडी हुआ था कि हमारे घर में तो सभी लोग उंगलियां चाट चाट के खाए हैं। तो आप भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी होने वाली है। और आप बताइएगा कि मैं और कोई कौन सी नई रेसिपी ट्राई करके आपको बताऊं कि ये टेस्ट ये रेसिपी इसी तरीके से बनती है या नहीं। और अब देखिए, ये देखिए कितनी अच्छा burger सा बन के रेडी हुआ है। आप इसको सैंडविच बोल दीजिए, आप इसको burger बोल दीजिए, आप इसको इडली का बड़ा बोल दीजिए, आप पकोड़े, सारी चीज़ें भूल जाएंगे ये चीज़ें ये इसको खाने के बाद। और ये होने वाला है सुपर टेस्टी। तो देखिए ये कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है। यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मेरे और भी वीडियोस देखिएगा कि वो आपको कैसे लगे हैं। ऐसी सुपर हेल्दी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.